जब सेल पे प्रोडक्ट देखा था तब ये सोचा नहीं कि इस प्रोडक्ट को हफ्ते में कितनी बार लगाना है, लगाना है या नहीं लगाना है, और क्या इस सेम ingredient की चीजें हमारे पास ऑलरेडी पड़ी तो नहीं। ऐसा ही होता है जब हम ले लेते हैं बहुत सारा skincare over enthusiasm में और उसे हम टाइम पे फिनिश नहीं कर पाते। इसलिए as part 3 of the series how to use your skin care ingredients efficiently, मैं लेके आई हूं आपके लिए आज की ये वीडियो जिसमें मैं आपको दिखाऊंगी top 7 ways in which you can use your salicylic acid serum more effectively. Salicylic acid को नायासिनामाइड के साथ लगाना है, लार्ज ओपन पोर्स के लिए अमेजिंग है। जितने लोग मुझे जानते हैं वो लोग इस कॉम्बिनेशन को 100% जानते हैं, but you can use your salicylic acid serum in a lot other different ways और आज हम इसके बारे में बात करेंगे। Hello hello and welcome to skin care simplified. मेरा नाम है निपुण, आपकी skin care bestie and a certified skin care consultant. आज हम बात कर रहे हैं about one of my favourite skin care ingredients, salicylic acid. कैसे हम इसे यूज कर सकते हैं इसे अलग अलग तरीके से। वीडियो शुरू करने से पहले you know the drill, like subscribe अगर आप एंजॉय करते हैं साइंस पैक्ड डेली कंटेंट, क्योंकि मैं बनाती हूँ एक नई video every single day here on skin care simplified, the only channel on planet earth जहां आपको मिलते हैं डिटेल skincare routines. जनवरी से लेके दिसंबर तक हर महीने होगा एक give away. Rules are in the description box और क्या करना है आपको सारी वीडियो में आपको पता चलेगा। So if you are interested in winning yourself a customised skin care routine along with 5000 rupees worth of skincare products, keep watching the video. And in general भी आप subscribe कर सकते हैं, channel memberships भी हैं, there's a lot that's happening. इस Saturday retinol को कैसे layer करना है उसकी एक live master class होगी, so don't forget to make sure that you subscribe ताकि आप live join कर सकें। बहुत लंबा intro हो गया, अब आते हैं salicylic acid के साथ, या अब आते हैं salicylic acid पे। Salicylic acid का सबसे पहला amazing use case है बॉडी acne के लिए। अब बॉडी acne जिनको होती है उनको पता है कि ये कितना ज्यादा प्रॉब्लमदायक, कितनी ज्यादा कष्टदायक प्रॉब्लम है, क्योंकि ऑब्वियसली it hurts, right? आप कपड़े पहनते हैं, फ्रिक्शन होता है, हर्ट करता है, मार्क्स रह जाते हैं। There are 20,000 things about body acne that we do not like. Body acne back पे, आर्म्स पे, बट एरिया पे कहीं भी हो सकता है। अगर आप स्ट्रगल कर रहे हैं बॉडी acne से, then take your salicylic acid serum. आपको थोड़ा सा ज़्यादा लेना पड़ेगा डिपेंडिंग कि कितना सर्विस एरिया आपको कवर करना है, बट आधा ड्रॉपर मोर देन इनफ होता है। रात के टाइम पे क्लीन ड्राई स्किन पे, सो या तो आप शावर लीजिए, ठीक है, शावर नहीं लेते तो एक टावल से स्पंज करिए, बट मेक श्योर कि आप इसे क्लीन ड्राई स्किन पे लगाएं। उसके ऊपर जब ये अब्सॉर्ब हो जाए लगाएं मॉइस्चराइजर। अमेजिंग है फॉर बॉडी acne. इससे आपकी बॉडी acne जब खत्म होगी मार्क्स नहीं रहेंगे। अदरवाइज क्या होता है, जब बॉडी acne नेचुरली हल्का हल्का खत्म होता है, बहुत बुरी पिगमेंटेशन हो जाती है। कभी कभी बैक पे इतनी ज्यादा पिगमेंटेशन होती है that I know clients come back to me and say कि हम कुछ भी ऐसा बैकलेस डीप नेक नहीं पहन सकते, not deep neck, लो बैक नहीं पहन सकते because we are so conscious of the pigmentation. तो acne को ख़त्म करने के लिए without marks use your salicylic acid serum जहां जहां आपको बॉडी acne है। और एक बोनस टिप, अगर आपको बहुत ज़्यादा बॉडी acne है तो अपने नॉर्मल जो सोप या जो भी आप शावर जेल यूज़ करते हैं उसे बाय बाय कहें and use either a soap which has benzoyl peroxide, और अगर बहुत इंटेंस बॉडी acne है तो आप यूज़ कर सकते हैं पैनॉक्सिल वॉश जिसमें है 10% बेंजोइल पेरोक्साइड, बट वो आपका वॉश ऑफ ट्रीटमेंट है, उसे आपको you have to use that to wash your body, but in order to treat your acne use salicylic acid serum on your body. Number 2, और ये अमेजिंग है उनके लिए जो लोग कंप्लेन करते हैं कि हमारी स्कैल्प इतनी ऑयली है कि हम नेक्स्ट डे, मतलब बाल धोने के नेक्स्ट डे इतना ऑयल प्रोड्यूस करता है हमारा scalp. It is a really really tough problem. Now, I know you guys would have seen this on the internet. Lot of people talk about it, influencers, normal people, सब लोग बात करते हैं about training your scalp, कि अपने scalp को train करें कि वो less oil produce करे। It's a myth. I have tested, rather I have spoken to not just dermatologists but trichologists. Trichologist होते हैं doctors जिन्होंने specialization करी होती है on the scalp, and they say it is an absolute myth. आप अपने स्कैल्प को जिम नहीं लेके जा रहे कि आप उसे ट्रेन करें। Over production of oil is a serious problem, जिसकी वजह से कुछ लोगों की स्कैल्प बहुत जल्दी ऑयली हो जाती है। तो अगर आप उन लोगों में से हैं तो अपने salicylic acid सेरम को आधा ड्रॉपर, जिसमें होते हैं 5 से 6 ड्रॉप, डाइल्यूट करें 10 ml पानी के साथ। स्प्रे बॉटल में डाइल्यूट करें, उसे अपने स्कैल्प पे लगाएं as a pre wash treatment. क्योंकि हम इसे इतना कम डाइल्यूट कर रहे हैं, आप इसे लगा सकते हैं every time you wash your hair before. So अगर आपने अभी बाल धोने हैं, 10 से 15 मिनट पहले आप इसे लगाएं एंड ये आपके ऑयल प्रोडक्शन को हेल्प करेगा। क्यों? क्योंकि salicylic acid एक BHA है जो है ऑयल सॉल्यूबल, जो ऑयल को पेनिट्रेट कर सकता है। अलग है ग्लाइकोलिक एसिड से। अगर आपने मेरी वीडियो देखी थी ऑन ग्लाइकोलिक एसिड, वहां मैंने बताया था यूजिंग ग्लाइकोलिक एसिड टोनर या एक water down version to actually control dandruff. But यहाँ मैं salicylic acid रेकमेंड कर रही हूँ स्पेसिफिकली जिनकी फ्लेकी नहीं है स्कैल्प, जिनको एक्चुअली एक्सेस ऑयल प्रोडक्शन की प्रॉब्लम है। सो अगर आपके पास salicylic acid टोनर है तो आप उसे थोड़ा सा पानी में डाल के वाटर डाउन करके लगा सकते हैं। अगर आपके पास salicylic acid है तो एसिड सेरम है तो आप यूज करेंगे आधा ड्रॉपर जिसमें 5 से 6 ड्रॉप्स होते हैं, 10 ml या 15 ml पानी में छोटी सी स्प्रे बॉटल में डाल के उसे अपने रूट्स पे स्प्रे करें, 10 से 15 मिनट रखें, फिर wash and condition as usual. जितनी बार आप इसे यूज करेंगे, इसे आप हफ्ते में आराम से 3 से 4 बार यूज कर सकते हैं। Every time you wash your hair.
Over I won't say over a week, but over like a month, 4-6 बार अगर आपने इसको कंटिन्यूसली यूज किया तो हो सकता है 4 हफ्ते बाद आप रियलाइज करें कि जो आपकी स्कैल्प सडनली अगले दिन ऑयली हो रही थी, अब वो अगले दिन ऑयली नहीं हो रही, 2 से 3 दिन आपका वॉश लास्ट कर रहा है। So that's a really really important use of salicylic acid serum अगर आपकी स्कैल्प एक्सेसिवली ऑयली है, बहुत ज़्यादा ऑयल प्रोड्यूस करती है। acne से ही रिलेटेड एक और बहुत कॉमन प्रॉब्लम है जो केराटोसिस पिलारिस नहीं है, यानी स्ट्रॉबेरी स्किन, चिकन स्किन नहीं है, बट है एक अजीब सा टेक्सचर। अजीब सा टेक्सचर जो यूजुअली पाया जाता है आर्म्स पे या फिर ये फोर आर्म एरिया पे। यहाँ पे बहुत सारे लोग विटनेस करते हैं छोटा सा बम्पी टेक्सचर, हल्की सी redness, and they don't really know कि हमारे साथ हो क्या रहा है। वो केराटोसिस पिलारिस नहीं है, लेजर हेयर रिमूवल करने से भी नहीं जाता, ये जनरली होता है एक रफ बम्पी टेक्सचर। अगर इस तरह का रफ बम्पी टेक्सचर आपको है, यानी आपके बॉडी पे है closed comedones, in that case salicylic acid serum को डायरेक्टली लगाएं क्लीन ड्राई स्किन पे और उसके ऊपर लगाएं अपना लोशन। जो क्लोज्ड कोमोडोन्स acne फेस पे आता है उसके लिए भी हम ट्रीटमेंट में salicylic acid रेकमेंड करते हैं, because like I said oil soluble है, ऑयल को पेनिट्रेट कर सकता है, goes deep into your pores and cleanses it. And that is why अगर आपके बॉडी पे इस तरह का बम्पी टेक्सचर है जो केपी नहीं है, acne नहीं है, आपको समझ नहीं आ रहा कि एग्जैक्टली क्या है, इस बम्पी टेक्सचर पे 100% प्योर salicylic acid serum या salicylic acid toner 100% try करें। ये था यूज केस नंबर 3। अब ये थे 3 तरीके आप salicylic acid को यूज कर सकते हैं अपनी बॉडी पे। अब आ जाते हैं फेस पे, and let's talk about a few layering combinations जो आप कर सकते हैं salicylic acid के साथ। And let me tell you one of my most favourite layering combinations, जिस पे मैंने एक्चुअली एक वीडियो भी बनाई थी, how do you shrink a pimple overnight. जब कभी अगर आपको acne ब्रेकआउट्स रेगुलरली नहीं होते, यानी आपको एक आधा पेस्की सा अराउंड your periods और व्हाटएवर एक आधा acne आ जाता है and you really need to get rid of it, salicylic acid को यूज करें एज अ स्पॉट ट्रीटमेंट। यानी आपने क्लीन ड्राई फेस पे जहां acne है, let's say यहाँ पर है, आपने यहाँ पे लगाया salicylic acid serum, tap tap tap, उसको अब्जॉर्ब होने दें, रब नहीं करना है, टैप करें, अब्जॉर्ब होने दें, उसके ऊपर लगाएं अपना acne patch. Acne patches बहुत सारे हैं मार्केट में, but honestly since last year, since about summer, right, so I am saying May June July last year से लेके अब तक मेरे फेवरेट acne पैचेस हैं बाय the brand Derma को, उनके salicylic acid microtip acne patches. Literally overnight अगर आपका वाइट हेड निकल आया है, उसमें से सारा गंक पुल आउट करता है। The best way to get rid of your acne.
Yeah, acne and the pus without scarring. So salicylic acid को यूज करें एज अ स्पॉट ट्रीटमेंट, उसके ऊपर लगाएं acne patch. नेक्स्ट डे तक या तो आपका पिंपल श्रिंक कर जाएगा या वो जो पस है वो जब आप निकालेंगे उस पैच को, पस निकल आएगी and your acne is going to be clean, scarring नहीं होगी। It is fabulous. यहाँ तो हमने बात करी एक आधा acne जिनको आता है, यानी using salicylic acid as a spot treatment, ये था use case number 2। But what if आपको पूरे चेहरे पे छोटे छोटे दाने हैं, लाइक क्लोज्ड कोमोडोन्स की बाहर है आपके चेहरे पे, what is it that you going to use? I am going to give you a layering combination जो आइडियल है acne के लिए, स्पेशली कोमोडोनल acne के लिए, एंड वो है कि आप अपने salicylic acid serum को लेयर करें एज़लिक एसिड के साथ। Salicylic with azelaic acid means exfoliation plus acne treatment. Azelaic acid वैसे भी एक acne ट्रीटमेंट है, बहुत तरीके से काम करता है, पिगमेंटेशन के लिए अमेजिंग है, acne को कंट्रोल करता है, माइल्ड एक्सफोलिएशन देता है, एंड salicylic acid के साथ इसे कंबाइन करना is a power packed combination. तो इन जनरल अगर आपको ज़्यादा ज़्यादा ब्रेकआउट्स आते हैं and closed comedones usually chin area पे या फिर फोरहेड एरिया पे बहुत ज़्यादा आते हैं, अगर आपको इस तरह की कोई प्रॉब्लम है, ये होगा आपका रूटीन। रात को चेहरे को डबल क्लेंस करें, 2 से 3 ड्रॉप salicylic acid, उसके ऊपर लगाएं azelaic acid, pea size amount. जब दोनों प्रोडक्ट्स अब्जॉर्ब हो जाएं उसके ऊपर आप लगाएंगे अपना मॉइस्चराइजर। ये salicylic acid plus azelaic acid layering combination fabulous है acne के लिए, स्पेशली जिनको वो रफ बम्पी टेक्सचर है, मतलब दिख रहा है कि acne है पर बाहर नहीं आ रहा, अंदर नहीं जा रहा, it is really annoying you. Try this combination, you will not regret it. Use case number 6 है एक लेयरिंग कॉम्बिनेशन जिसके बारे में लोग मुझसे काफी बार comment सेक्शन में पूछते हैं, और वो ये कि क्या हम salicylic acid use कर सकते हैं अगर हमारी स्किन ड्राई है, क्या salicylic acid हमारी स्किन को और ड्राई बना देगा? वेल, सिंपल आंसर is नहीं। Salicylic acid एक ऐसा एक्सफोलिएंट है जो dry combination, super dry, super oily हर किसी पे काम करता है, लेकिन अगर आपकी स्किन एक्सेसिवली ड्राई है तो आप अपने salicylic acid को लेयर करें along with a hydrating serum या हाइलुरोनिक एसिड। तो ये होगा आपका skincare routine. आप पहले लगाएंगे अपना salicylic acid ड्राई चेहरे पे। ड्राई चेहरे पे आपने salicylic acid लगाया, उसको मसाज किया, वो अच्छे से अब्जॉर्ब हो गया। उसके बाद इन अबाउट 1 मिनट अपने चेहरे को हल्का सा मिस्ट करें। मिस्ट करें पानी से, रोज वाटर से, किसी भी फेशियल मिस्ट से। उसके बाद हल्के गीले चेहरे पे आप लगाएं हाइलुरोनिक एसिड, उसके बाद मॉइस्चराइजर। अगर स्किन एक्सेसिवली ड्राई है और इतनी ड्राई कि आपको पीलिंग, फ्लेकिंग इस तरह की ड्राई स्किन है, तो salicylic acid को हाइलुरोनिक एसिड सीरम के साथ यूज करें, you will not regret it. And the all-time favorite combination, I think the combination for which I am known, the combination that was single-handedly responsible, जिससे इनकी लिस्ट का BHA जो salicylic acid है was sold out in Sephora back in 2021 because TikTok पे इतने views आए थे, तबाही मचा दी थी मैंने उस एक वीडियो के साथ।
That is salicylic acid with niacinamide. Large open pores हर इंसान को हैं, blackheads and whiteheads की प्रॉब्लम हर इंसान को है, सेबेशियस फिलामेंट्स इंपॉर्टेंट हैं because आपका स्किन ऑयल प्रोड्यूस करता है। ये सारी अगर आपको प्रॉब्लम्स हैं, blackheads, whiteheads, open pores, sebaceous filaments, texture, my all time favourite combination, my signature routine, salicylic acid को लेयर करें नायासिनामाइड के साथ, फिर लगाएं अपना मॉइस्चराइजर। ये है 7 different ways in which you can use salicylic acid. 4 ways are a little unique, जहां आप उसे स्पॉट ट्रीटमेंट, बॉडी के लिए यूज कर सकते हैं, और बाकी 3 हैं layering options. So don't forget to tune in tomorrow. Like and subscribe if you enjoyed this video. Questions देखे थे आपने स्क्रीन पे, जो हैं questions इस गिव अवे के, comments में आंसर जरूर दीजिएगा। I will see you tomorrow. Till then, take great care of yourself. Bye.